जय हैं दोस्तो दोस्तो रश्या यूक्रेन क्राइसिस इस समय पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा डिस्कस करने वाला टॉपिक है और हमारे लिए भी खासतोर से वो सारे कैंडिडेट्स जो एक्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये टॉपिक इस साल बहुत इंप मैंने इसके लिए एक डेडिकेटिड वीडियो बनाया है जिसका मैं रिफरेंस दूँगा आपको आई बटल में लिंक दूँगा आप उसको देख सकते हैं जिसमें मैंने रश्या यूक्रेन क्राइसिस को डीटेल में आपके साथ डिसकस किया है पूरा हिस्टॉरिकल बैक् इंट्रिगेट हुआ और 15 अलग अलग कंट्रीज में डिवाइड हो गया तो उन सारी कंट्रीज की कैपिटल इंपॉर्टन है आपके लिए जाना इन सारी कंट्रीज की कैपिटल कौन कौन सी है चल चल यह देखते हैं आज की इस वीडियो में एक तो यह जो मैक मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसमें आप देख सकते हो, कि ये जो पूरा बांटरी था, ये अर्स्ट वाइल उससार था, और उसके बाद ये 15 कंट्रीज में डिवाइड हो गया, इसमें 11 नंबर पे आप देख रहे हो, ये रशिया है, और ये 14 नंबर पे जो है, ये है यूक्रेन, और बांकी ये सारी कंट्रीज है, इसमें आप देख सकते हो, कि ये सारी कंट्रीज को मैंने यहाँ पे लिस्ट आउट किया है, अब एक एक करके इनकी कापिटल को देखते हैं, हो ज़्यादा पॉसिबल्टी है, कि आपको इन 15 कंट्रीज में से किसी की कापिटल पूछी जाए आपके एक्जाम में, चलिए शुरू करते हैं, अर्मेनिया की येरिवन, अजर्बेजान की बाकू, बेलारूस की मिंस्क, मिंस आप जानते हैं, मिंस एग्रिमेंट और मिंस प्रोटोकल आपने पढ़ा होगा, एस्टोनिया की तलिन, जॉर्जिया की टिबलिसी, कजागिस् अगले वीडियो में, इसी तरह की इंपॉर्टेन इंफॉर्मेशन के साथ जो आपके एक्जाम्स के लिए बहुत जाद जुन्वी है, Friends, I am wishing you very very best of luck, stay safe, stay healthy and do take very very good care of yourself. Jai Hindustum!